Hello everyone, स्वागत है आप सबका। मेरा नाम है Praveen Chakraborty और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक जेई एडवांस के एक बहुत ही शानदार क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन आपकी होम स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, वीडियो को पॉज करना है, सॉल्व करना है। अगर क्वेश्चन आप सॉल्व कर पा रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं सॉल्व हो रहा है तो थोड़ी सी टेंशन वाली बात है कि आप अभी उस लेवल पे नहीं पहुंचे हैं। और अगर वीडियो पसंद आए, मेरी सॉल्यूशन, मैं जिस तरीके से आपको सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो, तो आपको चैनल को आप चाहे तो subscribe कर सकते हैं, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन को मैं पढ़ रहा हूँ, ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। A particle of mass 0.2 kilo is initially at rest. कोई भी पार्टिकल है जिसकी मास क्या है 0.2, वो क्या है इनिशियली रेस्ट पे है। किस प्लेन में? एक्स वाई प्लेन में। At a point x is equal to minus L और y is equal to minus h. ध्यान समझिएगा, x is equal to minus L और y is equal to minus h मतलब आपसे थर्ड क्वाड्रेंट की बात की गई है, जहां l की वैल्यू 10 है, h की वैल्यू क्या है 1 है, मीटर में ही है दोनों। फिर आगे आपसे बोला गया है the particle is accelerated at t is equal to 0 with a constant acceleration. कितना है एक्सेलरेशन? 10 मीटर पर सेकंड। जब टाइम 0 है उस वक्त पार्टिकल पर एक्सेलरेशन लगने ऑपरेट चालू हुआ है, तो उस समय जो एक्सेलरेशन आ गई है वो है 10 metre per second square along the positive x direction. किसके तरफ? पॉजिटिव एक्स के तरफ। Its angular momentum and its torque with respect to origin. ध्यान समझिएगा, विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजिन इसकी angular momentum यानी कैपिटल एल से डिनोट करते हैं, torque को टाउ से डिनोट करते हैं। देख सकते हैं अब यहाँ एल लिखा गया है, यहाँ टाउ लिखा गया है। We respectively I J K are unit vector, ठीक है। और यहाँ एक चीज बोला गया है कि एल और टी जो है आपका किसके रेस्पेक्ट में निकालना है, विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन निकालना है। Okay, along the positive X Y Z direction if k is equal to I cross J. अगर k वेक्टर को, k यूनिट वेक्टर को, ये तो आप जानते हैं कि वेक्टर के आई क्रॉस जे होता है, तो then which of the following statements are correct. तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन आपको थोड़ा सा बड़ा जरूर है, ऑप्शंस को आप पढ़ सकते हैं एक बार। बोला गया है कि the particle at the particle arrived at the point x is equal to L, y is equal to minus h at किस टाइम पे, 2 सेकंड पे जब पार्टिकल होगा, sorry x is equal to L और y is equal to minus h पे जब होगा तो उस समय कितना समय लगेगा उसको जाने में, जहां स्टार्टिंग पोजीशन कहाँ था, माइनस एल माइनस एच पे था, वहां से वहां जाने में 2 सेकंड लगा होगा, ठीक है। सेकंड ऑप्शन जो बोल रहा था कि tau is equal to two K cap होगा जब पार्टिकल कहाँ क्रॉस कर रहा होगा, x is equal to L और y is equal to minus h को क्रॉस कर रहा होगा। थर्ड ऑप्शन जो बोल रहा है आपको कि angular momentum फोर के होगा, कब, जब particle x is equal to L और y is equal to minus h को क्रॉस कर रहा होगा।
और फोर्थ ऑप्शन जो है यहाँ tau is equal to K है, जब particle x is equal to zero और y is equal to minus h, यानी पार्टिकल कौन से एक्सिस पे होगा, वाई एक्सिस में, वो नेगेटिव वाई एक्सिस पे होगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। आई होप आपने इसे वीडियो को पॉज करके इसे सॉल्व करना शुरू कर भी दिया होगा। चलिए देखिए, यहाँ आपको बताने, यहाँ एक से ज़्यादा ऑप्शंस भी करेक्ट हो सकते हैं। यहाँ हो सकता है एक ही रहे, तीनों गलत हो, दो भी हो सकते हैं, दोनों गलत हो, तीन सही एक गलत, चारों सही भी हो सकते हैं। तो चलिए हम लोग देखना शुरू करते हैं। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा था, मैं एक करके स्टेप्स बता देता कि पार्टिकल जो था स्टार्टिंग में माइनस एल और माइनस एच, यानी माइनस टेन और माइनस वन, यानी वो किस क्वाड्रेंट में था, थर्ड क्वाड्रेंट में लाई कर रहा था। और पार्टिकल पे एक फोर्स लगा, यानी एक्सेलरेशन लग रहा है minus, sorry ten I cap, यानी पॉजिटिव एक्स की तरफ लग रहा है, पॉजिटिव एक्स इस साइड लग रहा है, और पार्टिकल यहाँ से यहाँ डिस्प्लेस कर गया। कहाँ तक पहुंच गया, एल और माइनस के, एल की है टेन और एक्स की वैल्यू माइनस वन पे पहुंच गया है। के को जो है वो अलोंग जेड एक्सिस की बात करते हैं, अगर ये एक्स है ये वाई है तो जेड क्या होगा, अपवर्ड की तरफ होगा। डेफिनेटली आपको वेक्टर का रूल पता होगा, अगर आपने वेक्टर का मेरा लेक्चर नहीं देखा तो जाइए playlist में आपको समझ में आ जाएगा। तो अब बात करते हैं कि आपसे कहा क्या गया है, ठीक है। पहला ऑप्शन को चेक करते हैं। पहला ऑप्शन बोल रहा था कि when the part the particle arrives at the point L is L minus H, कब, जब टाइम दो सेकंड होगा। ध्यान से समझिएगा, इनिशियल वेलोसिटी जीरो दी हुई थी, पार्टिकल जो है पार्टिकल जो है वो यहां से यहां डिस्प्लेस हुआ, तो इधर दस इधर दस, टोटल डिस्प्लेस कितना हुआ है ट्वेंटी मीटर ना, क्योंकि यहाँ इधर दस मीटर इधर दस मीटर, टोटल कितना डिस्प्लेस हुआ है ट्वेंटी मीटर, यानी डिस्प्लेसमेंट अलोंग जो वाई एक्सिस है, सॉरी एक्स एक्सिस की तरफ है वो कितना है ट्वेंटी मीटर है, यानी ये हो गया ट्वेंटी मीटर। आपको पता है equation of motion S is equal to U T plus half A T square में यू की वैल्यू जीरो दी हुई थी, यानी सिंपल आ जाएगा S is equal to half A T square. S की वैल्यू है ट्वेंटी, हाफ टाइम की वैल्यू है टेन और टाइम टी स्क्वायर, तो यहाँ से हमने इसे काट दिया, यहाँ से फाइव हो गया, यहाँ से इसे काट दिया है तो फोर, और इसका जब स्क्वायर है तो रूट करेंगे तो कितना आएगा दो सेकेंड, यानी पार्टिकल को यहाँ से यहाँ तक ट्रैवल करने में कितना सेकंड का समय लगा होगा, दो सेकंड। और आपका क्वेश्चन में भी यही बोल रहा था, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है वो क्या है, ट्रू है। ओके, एक ऑप्शन तो आपको पता चल गया कि ये ट्रू है। आगे के ऑप्शंस को देखते हैं कि वो ट्रू है कि फॉल्स है। देखिए ध्यान से, आगे का सेकंड ऑप्शन क्या बोल रहा था कि टी टा, जो टाउ है यानी torque जो है वो टू के कैप होगा जब पार्टिकल किसको क्रॉस कर रहा होगा, x is equal to L और y is equal to minus K को। ध्यान से समझिएगा वो कौन सा पॉइंट था, एल माइनस एच, वो बी पॉइंट था जो कि ऊपर आप डायग्राम से देख रहे थे। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि फोर्स कितना लग रहा था। आपको पता है force is equal to mass into acceleration. Body की जो मास थी वो जीरो पॉइंट टू थी और एक्सेलरेशन जो था वो आपका टेन था मैग्नीट्यूड में, बट वो अलोंग एक्स एक्सिस की तरफ लग रहा है इसलिए टेन आई कैप लगाएंगे, यानी फोर्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा टू आई कैप, ठीक है, और एन मतलब न्यूटन है, यानी फोर्स की जो मैग्नीट्यूड है वो है टू और जो डायरेक्शन होगी वो होगी along the positive X axis. Clear है।
अब आपको पता होना चाहिए कि यहाँ से जब पार्टिकल यहाँ पहुँचा है, इस जगह पे पहुँचा है ना, क्योंकि फोर्स लगा इधर, पार्टिकल यहाँ पहुँचा, तो इसकी position with respect to origin, क्योंकि क्वेश्चन में ओरिजिन के रेस्पेक्ट में बोला गया, तो ओरिजिन के रेस्पेक्ट में पोजीशन वेक्टर क्या होगा, ध्यान से समझिएगा। चूंकि आप जानते हैं जो पोजीशन वेक्टर लिखा जाता है वो आप लिखते हैं X I cap plus Y J cap plus क्या होता है जेड के कैप, ये होता है। और एक्स में जो है वो आपका टेन आई कैप है, वाई में है जे कैप, और जेड की यहाँ कोई बात नहीं क्योंकि मोशन जो है वो एक्स वाई प्लेन में है, तो जेड की वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, तो जेड की वैल्यू जीरो यानी ten I cap minus J cap. Okay, तो ये आपका हो गया पोजीशन वेक्टर। torque की जो फॉर्मूला होता है, जनरल फॉर्मूला आपको पता है, वो होता है आर क्रॉस एफ। तो आर की जो वैल्यू वो ten I cap minus J cap plus two I cap, तो आई को आई के साथ इंटू करेंगे तो जीरो होगा, इसको जब इसके साथ इंटू करेंगे तो आपका पता चल जाएगा कितना आने वाला है। देख सकते हैं आप यहाँ से टू इंटू यहाँ से टू होगा, जे क्रॉस क्या के क्या होता है वो होता है J cross I, sorry J cross जो आई होता है वो होता है माइनस के और माइनस माइनस प्लस, यानी टू आई के क्या। तो आपसे यही पूछा था क्वेश्चन में, तो इसका मतलब जो सेकंड ऑप्शन भी जो है वो क्या है, ट्रू है। देखिए मैंने यहाँ ट्रू लिख दिया है। ओके, थर्ड ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, ध्यान से समझिए, क्वेश्चन टाइम टेकिंग है बट आसान है। ओके, तीसरा बोला कि angular momentum चेक करना है कि L is equal to four K cap होगा जब पार्टिकल कहाँ होगा, L x is equal to L और y is equal to minus H को क्रॉस करेगा। तो आपको पता है जो angular momentum होता है वो क्या होता है, आर क्रॉस पी होता है। वो क्या होता है, आर क्रॉस पी होता है। तो पी क्या होता है, लीनियर मोमेंटम। लीनियर मोमेंटम का क्या फॉर्मूला होता है, एम इंटू we. तो हमें तो वी निकालने की बात आती है, वी कैसे निकालेंगे, v is equal to क्या होता है, u plus A T. Initially में यू जीरो दिया हुआ था, एक्सेलरेशन आपका टेन था, टाइम था दो, यानी ट्वेंटी आई कैप इसलिए लिखा क्योंकि acceleration along the X axis होता है, यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन था, यानी वेलोसिटी भी कितना आ गया ट्वेंटी आई कैप। अब आपको पता है linear momentum mass into mass था जीरो पॉइंट टू, वेलोसिटी ट्वेंटी, यानी आ गया फोर के जी metre per second I cap. यानी आप सिंपल सिंपल बोल सकते हैं लीनियर मोमेंटम हो जाएगा फोर आई कैप। क्लियर है? तो अब जब आपको लीनियर मोमेंटम पता चल गया तो आप angular momentum निकालने के लिए कतराएंगे नहीं, क्योंकि angular momentum की जो फॉर्मूला अभी मैंने ऊपर लिखा था वो होता है आर क्रॉस पी। क्या होता है, आर क्रॉस पी। तो आर जो है वो आपका है ten I cap minus J cap cross four I cap. तो इस पे जब हम लोग आई को आई के साथ करेंगे जीरो आ जाएगा, तो फिर यहाँ से फिर से फोर, जे क्रॉस आई जो होता है माइनस के होता है और माइनस माइनस यहाँ से प्लस हो गया, यानी फोर के कैप। यानी जो फोर्थ ऑप्शन भी है वो आपका क्या है, ट्रू है। ओके, फोर्थ यानी तीन ऑप्शन, फर्स्ट सेकंड और थर्ड भी थ्री सही है। तो देखते हैं क्या चौथा भी सही है। चलिए बढ़ते हैं चौथे ऑप्शन की ओर। चौथा ऑप्शन क्या बोल रहा था कि जब particle x is equal to zero पे होगा तो वो क्या होने वाला है। देखिए उस पर क्या torque का क्या होगा, वही आपसे पूछा गया था।
कि at x is equal to zero, y is equal to minus h पे, यानी पार्टिकल कहाँ होगा, यहाँ पे। पोजीशन वेक्टर क्या होगी, इस साइड होगी ओरिजिन के रेस्पेक्ट में, यानी सिर्फ जे है, यानी माइनस जे क्योंकि नेगेटिव के तरफ है, तो r is equal to minus J cap होने वाला है। और आपको फोर्स तो वही रहने वाला है, ये वो होने वाला क्या, पहले से आपको पता है टू आई कैप। तो torque जब निकालेंगे तो वो होगा आर क्रॉस एफ, तो आर जो है वो आपका है माइनस जे, फोर्स जो है टू आई कैप यानी टू के कैप होने वाला है। लेकिन आपका क्वेश्चन में बोल रहा था torque is equal to K cap, यहाँ पर तो आपका टू के कैप आ रहा है, यानी ये जो फोर्थ ऑप्शन है वही सिर्फ गलत है। यानी हम कह सकते हैं अगर हम स्टार्टिंग में चले जाते हैं अपने क्वेश्चन पे फिर से, तो आप देख सकते हैं ऑप्शंस को, तो ये सही है, ये सही है, ये सही है, सिर्फ ये गलत है। क्लियर है? तो यहाँ तीन ट्रू है, आपको एग्जाम में जैसे भी दिया रहेगा आप उसके अप्रोप्रिएट टिक लगा सकते हैं। ठीक है, आई होप कि आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.